आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक स्वीट रेसिपी जिसे आप ठंडा ठंडा सर्व करेंगे तो इफ़्तार में मज़ा आ जाएगा। आप इसे इफ़्तार में बनाएं या जब भी कभी मीठा खाने का दिल करे तब इसे आप बना सकते हैं। इसमें ढेर सारे फ्रूट्स मैंने डाले हैं, इसके अंदर मिल्क गया है, इसके अंदर साबूदाना गया है। ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है और खाने में एकदम लाजवाब है, तो इस रेसिपी को बनाना तो बनता है। अस्सलाम वालेकुम। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, साबूदाना लेंगे आधा कप। आधा कप साबूदाने को हमें वॉश करना है अच्छी तरह से, जब तक कि इसमें जो पानी है बिल्कुल क्लीन ना आने लगे उतनी बार आप इसे वॉश कर लें। दो तीन बार हम इसे वॉश कर लेंगे। ये पानी जो है इसे हम निकाल देंगे और दूसरा पानी डालेंगे, फिर इसे वॉश करके पानी निकाल देंगे। इस तरह से दो से तीन बार हम इसे निकाल देंगे पानी को। तो ये मैंने तीन बार वॉश कर लिया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे, तो आधा कप के करीब ही इसमें पानी डाल देंगे और इसे सोक करने के लिए रख देंगे। अगर आपके पास कम टाइम है तो एक घंटे के लिए रख दें, नहीं तो आप इसे दो से तीन घंटे के लिए सोक करने के लिए रख दें। अब हम नेक्स्ट तैयारी करते हैं। तो इसको हम ढक के छोड़ देते हैं। और यहाँ पे मैंने लिए हैं ये चिया सीड्स, ये मैंने चार छोटे चम्मच लिए हैं। इसमें हम पानी डाल के इसको सोक करने के लिए रखेंगे। इसको भी हम आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। पानी इसमें काफ़ी सारा आप डाल दें क्योंकि ये काफ़ी सारा पानी सोक कर लेता है। तो यहाँ पे हमने इसे मिक्स कर लिया है। अब इसको भी हम साइड में रख देते हैं। आधे घंटे में ये फूल के तैयार हो जाएंगे। नेक्स्ट प्रिपरेशन में चलते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है दो कप दूध। ये कोई भी दूध आप रेगुलर यूज़ कर सकते हैं जो घर में यूज़ करते हैं। इसमें जाएगा one fourth cup milk powder. तो मैंने यहाँ पे टोंड वाला मिल्क लिया है, आप फुल फैट ले सकते हैं या जो भी आपके घर में इस्तेमाल होता है वो ले लें। तो यहाँ पे वन फोर्थ कप मैंने मिल्क पाउडर इसके अंदर डाल दिया है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद ही हम इसमें डाल देंगे वन फोर्थ कप शुगर हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे वन फोर्थ कप हमने ये शुगर डाल दी है। इसके बाद थोड़ा सा और डाल दे रहे हैं इसमें हम। आपको अगर मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप थोड़ी सी शुगर इसमें एक्स्ट्रा ही डालें क्योंकि ये मीठा ज़्यादा अच्छा लगता है। और कम मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप अपने हिसाब से कम कर सकते हैं। अब हम इसे चलाते हुए पका लेंगे तकरीबन छः सात मिनट के लिए। इसे सात मिनट पकाने के बाद हम फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पे नेक्स्ट मैंने पानी ले लिया है। यहाँ पे हमने पानी लिया है डेढ़ कप। डेढ़ कप पानी में हम ये साबूदाना डाल देंगे। आधा कप साबूदाना था, उसमें से मैंने थोड़ा सा साबूदाना बचा लिया है क्योंकि मुझे ज़्यादा लग रहा था, तो मैंने दो से तीन चम्मच साबूदाना इसमें से निकाल दिया है। और ये जो साबूदाना है ये अच्छे से सोक हो गया था, हमने इसे दो घंटे के लिए सोक कर लिया था। और उसके बाद हम इस पानी में इसको उबाल लेंगे। तो पानी जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसे साबूदाने को इसके अंदर डालेंगे और इसको हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक हम इसे पकाएंगे। और साथ में हम इसमें थोड़ा सा फूड कलर मिक्स कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा ग्रीन फूड कलर ऐड कर रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप बिना फूड कलर के भी इसे बना सकते हैं।
और फूड कलर अगर आप इसमें ऐड करते हैं तो ये थोड़ा सा कलरफुल लगेगा, अच्छा लगेगा। तो इसे मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद हम इसे तकरीबन छः सात मिनट के लिए और पकाएंगे, जब तक कि हमारे साबूदाने बिल्कुल अच्छी तरह से ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाते तब तक हम इसे पकाते रहेंगे। तो इसे पकाते हुए मुझे तकरीबन दस मिनट हो गए हैं और दस मिनट में ये हमारे साबूदाना जो है ये बिल्कुल अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो गए हैं, गाढ़े भी हो गए हैं। अब इसको हम फ्लेम ऑफ करके ठंडा कर लेते हैं और ठंडा करने के बाद ये जो दूध हमने उबाल के रखा था इसे भी हमने ठंडा कर लिया है। इस दूध के अंदर हम ये साबूदाना ऐड कर देंगे। तो पहले थोड़ा सा मिक्स करेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे एक बार और उसके बाद बाकी का बचा हुआ भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे। साबूदाना मिक्स करने के बाद हम इसमें चिया सीड्स को भी मिक्स कर लेंगे। तो हमारे जो चिया सीड्स थे वो भी बहुत अच्छे से फूल के रेडी हो गए हैं। चिया सीड्स कह सकते हैं आप इनको, सब्जा सीड्स भी कह सकते हैं। ये आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें थोड़े से फ्रूट्स ऐड करेंगे। फ्रूट्स में आप जो भी सीजनल फ्रूट्स हैं वो ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़े से मैंगो ऐड कर रही हूँ बारीक कटे हुए। थोड़े से हम इसके अंदर ऐड करेंगे एप्पल, थोड़े से हम इसमें ग्रेप्स ऐड करेंगे और थोड़े से हम इसमें अनार के दाने ऐड कर देंगे। जो भी फ्रूट्स हों आपके पास अवेलेबल वो डाल दें। एक फ्रूट हो तो आप एक भी डाल सकते हैं। और इसमें अब हम डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, यानी कि हम इसमें थोड़े से काजू डाल देते हैं, थोड़े से पिस्ता डाल देते हैं बारीक कटे हुए। बादाम हो तो आप बादाम भी बारीक काट करके डाल सकते हैं। और अब इसके अंदर एक चीज़ और जाएगी फ्लेवर के लिए, वो है वनीला एसेंस। तो हम इसमें एक चम्मच डालेंगे वनीला एसेंस। वनीला एसेंस डालने से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। वनीला एसेंस नहीं डालना चाहते तो आप ऐसे ही इसे बना सकते हैं, या आप बारीक पिसी हुई थोड़ी सी छोटी इलायची, हरी इलायची कूट करके वो डाल सकते हैं, उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। तो आप अपने तरीके से इसमें थोड़े से वेरिएशन कर सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, हम इसे ठंडा होने के लिए फ्रिज में रखेंगे। ये जो Dessert है ये ठंडा ठंडा ज़्यादा अच्छा लगता है और गर्मियों में ज़्यादा अच्छा लगता है। ठंडा ठंडा आप इस Dessert को बनाएं, आप इसे इफ़्तार में बनाएं, रमज़ान में, या आप किसी भी ओकेज़न पे इसे बना लें, बहुत ही बढ़िया बनता है ये। खाने में इसका टेस्ट लाजवाब होता है। अब क्या करेंगे, हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे फ्रिज, फ्रिज में तकरीबन दो तीन घंटे के लिए, जब तक ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा नहीं हो जाता। तो मैं क्या करती हूँ, मैं थोड़ा सा इसमें से निकाल लेती हूँ दूसरे बाउल में और दोनों को एक साथ ठंडा होने के लिए रख दूँगी।
तो ये जो साबूदाने से बना Dessert देखने में जितना खूबसूरत लग रहा है ना, खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। ये देखते ही देखते पूरी फैमिली आपकी चट कर जाएगी, पता भी नहीं चलेगा। बहुत ही टेस्टी बनता है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही कम चीज़ों से बना हुआ है, घर में आसानी से आप इसे बना सकते हैं और खाने में टेस्ट बिल्कुल अलग है, इसका लाजवाब टेस्ट है। अब इन दोनों को बाउल को मैं ठंडा कर लेती हूँ। तीन से चार घंटे बाद मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है और ये देखिए इसका टेक्सचर थोड़ा सा थिक हो गया है। खाने में बहुत ही मज़ेदार हो गया है। ठंडा ठंडा आप इसे सर्व करें, अपने गेस्ट के सामने सर्व कर सकते हैं। अगर आपके घर पे कोई गेस्ट आ जाए तो उनको बना के आप खिलाएं, वो समझ नहीं पाएंगे वो क्या Dessert खा रहे हैं और आपकी तारीफ़ें ही तारीफ़ें करेंगे, क्योंकि ये Dessert बनता ही इतना लाजवाब है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thanks for watching this video.